आज हम बात करने वाले हैं कि Mobile sound problem को कैसे ठीक कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। Mobile sound problem को ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को सबसे पहले ओपन करिए। तो यहाँ पर आपको कुछ सेटिंग्स को चेक करना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करके साउंड एंड वाइब्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा या फिर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वॉल्यूम। तो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आपका वॉल्यूम यहाँ से कम होगा तो इस टाइप से आप इंक्रीज कर सकते हैं। तो सारा वॉल्यूम जो आपका होगा आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं अपने फ़ोन का। अगर यहाँ से कम होगा तो यहाँ से सारे वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं। इसी टाइप से सबको फुल कर सकते हैं। अब उसके बाद आपको यहाँ पर ये चेक करने के बाद बैक आना है और अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड ऑन होगा यहाँ से तो इसे बंद करिए। और अब आपको चेक करना है, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए, यानी कि रीस्टार्ट करिए, और हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर उसके बाद भी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आपको देखना है, अगर आपके फ़ोन में हेडफोन मोड लगा हुआ है, यहाँ पर ईयरफोन का आइकन आ रहा होगा, तो आपको एक ईयरफोन या फिर हेडफोन लेना है और उसे अपने फ़ोन में, अपने फ़ोन के हेडफोन जैक में लगाकर आपको तीन से चार बार आपको उसे लगाकर अपने फ़ोन से झटके से निकालना है, या फिर आप पाँच से दस बार इस प्रोसेस को कर सकते हैं। हेडफोन जैक को लगाकर झटके से निकाल लीजिएगा और उसके बाद हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। अब उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा मोर सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे जाइए और एक ऑप्शन आएगा बैकअप एंड रीसेट, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा रीसेट ऑल सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। अपने फ़ोन का लॉक एंटर करिए। तो जो आपका स्क्रीन लॉक होगा वो एंटर करने के बाद यहाँ पर नीचे ऑप्शन आएगा रीसेट का। रीसेट पर क्लिक करके आपके फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट हो जाएगी और रीसेट पर क्लिक करके आप इसे रीसेट करिए। तो रीसेट पर क्लिक करेंगे तो आपका फ़ोन एक बार रीस्टार्ट होगा, अपने आप बंद होकर चालू होगा और आप देख सकते हैं कोई आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आपके सिस्टम की डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स आपके फ़ोन में सेट हो जाएगी और उसके बाद हो सकता है आपकी प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी, आपके फ़ोन में साउंड आने लग जाएगा।
अगर प्रॉब्लम फिर भी ठीक नहीं होगी तो आपको हो सकता है अपने फ़ोन को रिपेयर कराना पड़ेगा, तो आप अपने लोकल सर्विस सेंटर या फिर किसी मोबाइल शॉप पर चेक करा सकते हैं अपने फ़ोन को, क्योंकि हो सकता है चांसेस है कि आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम हो सकती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।